आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, आइए अब प्रश्न हल करते हैं। किसी स्वर के उच्चारण में लगने वाला समय क्या कहलाता है? हमारे विकल्प दिए गए हैं ध्वनि, मात्रा, स्वर, व्यंजन। ठीक है, तो प्रश्न को हम हल करते हैं। किसी स्वर के, किसी किसी स्वर के उच्चारण में, किसी स्वर के उच्चारण में उच्चारण में लगने वाला समय, लगने लगने वाला समय, किसी स्वर के उच्चारण में लगने वाला समय क्या कहलाता है? मात्रा कहलाता है। मात्रा मात्रा कहलाता है, मात्रा कहलाता है। ठीक है, किसी स्वर के उच्चारण में लगने वाला समय क्या कहलाता है? मात्रा कहलाता है। तो जो दूसरा विकल्प है मात्रा, किसी स्वर के उच्चारण में लगने वाला समय क्या कहलाता है? मात्रा कहलाता है। ठीक है, और जो अन्य विकल्प दिए गए हैं, स्वर, व्यंजन, ध्वनि किसे कहते हैं? स्वर, व्यंजन, ध्वनि किसे कहते हैं? तो जो ध्वनि होता है, ध्वनि का उच्चारण जो है वायु के मुख से बाहर निकलते समय होता है। ठीक है, जो मुख से वायु, जो मतलब ध्वनि है, वो उच्चारण वायु के मुख से बाहर निकलते समय होता है। ठीक है, उसे हम ध्वनि कहते हैं। और स्वर क्या होता है? स्वर जो है उन ध्वनियों को कहा कहते हैं जो बिना किसी अन्य वर्णों की सहायता से उच्चारित किए जाते हैं। स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्ण जो है स्वर कहलाते हैं। हिंदी भाषा में मूल रूप से ग्यारह स्वर होते हैं, जैसे अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, ये सब स्वर कहलाते हैं। ठीक है, और व्यंजन क्या होता है? जो वर्ण स्वर, स्वर जो वर्ण स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं हम उन्हें व्यंजन कहते हैं। हर व्यंजन के उच्चारण में अ स्वर लगा होता है। अ के बिना व्यंजन का उच्चारण नहीं हो सकता। वर्णमाला में कुल 45 व्यंजन होते हैं। ठीक है, तो हमारा जो प्रश्न पूछा था कि किसी स्वर के उच्चारण में लगने वाला समय क्या कहलाता है, तो मात्रा कहलाता है। तो हमारा दूसरा वाला विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। जो अन्य विकल्प दिए गए हैं, पहला, तीसरा और चौथा वाला विकल्प गलत उत्तर है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।